नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे चैनल Grahaniamazingkitchen में। आज हम बनाएंगे suji ki barfi. सूजी की बर्फ़ी जो खाने में बहुत ही tasty भी है और Healthy भी है। वैसे भी आजकल हम कुछ ऐसा ही खाना मांगते हैं जो हमारे लिए Healthy हो। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पर उससे पहले जिन्होंने मेरे चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया है, please subscribe my channel and press the bell icon ताकि आपको ऐसे ही नई नई रेसिपीज़ सीखने को मिल सके जो कि Healthy हैं और tasty भी हैं। तो बिना टाइम गवाए हम वीडियो को शुरू करते हैं। suji ki barfi बनाने के लिए सबसे पहले हम एक पैन में आधा कटोरी घी लेंगे और उसको हम अच्छे से गरम कर लेंगे। जब घी गरम हो जाए तब हम उसमें एक कटोरी suji मिलाएंगे और उसको हम अच्छे से, अच्छे से मतलब थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन होने तक हम उसको भून लेंगे। suji को भुनना बहुत ज़रूरी है क्योंकि भुनने के बाद ही उसमें एक अच्छा सा फ्लेवर आता है। जब suji घी में अच्छे से भुन जाती है तो टेस्ट जो है वो बहुत ही अच्छा सा आने लगता है। तो इसको हम चलाते रहेंगे ताकि suji जो है वो नीचे चिपक ना जाए। अब आप देख सकते हैं हमारी suji जो है वो ऑलरेडी गोल्डन ब्राउन हो गई है। अब हम जो है इसमें आधा कटोरी nariyal ka burada मिलाएंगे। nariyal ka burada मिलाते समय हम गैस को जो है वो बंद कर देंगे, नहीं तो जो हमारा nariyal है वो जलने लगेगा, जिससे हमारी मिठाई का फ्लेवर जो है वो ख़राब हो सकता है। तो अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे nariyal के बुरादे को। आप nariyal ka burada market से इजीली अवेलेबल हो जाता है, नहीं तो आप घर में खोपरे को घिसकर भी, बारीक बारीक घिसना है मगर ये याद रखिए, घिसकर भी जो है nariyal ka burada बना सकते हैं। तो लीजिए मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम जो है इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब हम इसमें मीठा मिलाएंगे। तो मीठा मिलाने के लिए मैंने चीनी की जगह पर एक कटोरी जो है वो khajoor लिया है और अब हम इस khajoor को जो है वो पीस लेंगे। देखिए मैंने इसमें थोड़ा सा पानी मिलाया और इसे मैंने पीस लिया है। अब नेक्स्ट जो है वो हम एक पैन में एक चम्मच करीबन घी गरम करेंगे। घी को हमें अच्छे से गरम करना है और जब हमारा घी गरम हो जाएगा तब हम इसमें जो है हमने जो एक khajoor पी, पीसा था इसे अब हम मिला देते हैं। देखिए इसको हमें अच्छे से मिलाना है और इसको अच्छे से थोड़ा सा हमें भुनना है ताकि khajoor जो है अपना फ्लेवर <clears throat> दे सके। khajoor को जो है हमें लगातार जो है इसे चलाते रहना है, नहीं तो khajoor जो है वो चिपक जाएगा और जलने लगेगा एंड उसका फ्लेवर जो है वो ख़राब हो सकता है। तो हमें ज़्यादा नहीं इसको पकाना है, हमें जो है दो मिनट के लिए ही बस इसको चलाते रहना है ताकि khajoor जो है वो थोड़ा सा भुन जाए। जब khajoor भुन जाएगा तब हम इसमें जो है एक छोटा टुकड़ा gud का मिलाएंगे और इसको हम जब तक ये पिघलेगा तब तक हम इसको चलाएंगे।
गुड़ से जो है हमारी बर्फ़ी के अंदर फ्लेवर और भी अच्छा आ जाएगा। अब आप देख सकते हैं हमारा गुड़ पिघल गया है। अब मैं इसमें आधा कटोरी जो है वो dry fruits डाल रही हूँ। dry fruits जो है हमारे हेल्थ के लिए बहुत अच्छे होते हैं। और एक चम्मच के करीब जो है मैंने हरी इलायची का पाउडर डाला है। मैंने जब हरी इलायची का पाउडर पीसा तो मैंने पूरी पूरी इलायची ली है, उसकी ग्रीन कवरिंग के साथ मैंने उसको पीसा है क्योंकि वो जो है हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। तो अब हम जो है इसको अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे ताकि सब चीज़ें एक बार अच्छे से मिक्स हो जाएं। अब इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद हमने जो suji भुन के रखी थी वो हम इसमें डालेंगे। देखिए मैंने सारी suji जो है वो इसमें डाल दी है। और अब हम इसको suji को और जो हमने मिक्सचर बनाया था मीठा उसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दो मिनट तक हम इसको थोड़ा सा पकने देंगे ताकि suji में जो है वो khajoor की मिठास अच्छे से मिक्स हो जाए और suji जो है उस मिठास को पकड़ ले, उस फ्लेवर को पकड़ ले। तो हम इसको अच्छे से मिलाएंगे और जब हम ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तब हम उसमें एक ग्लास के करीब दूध डालेंगे। अब हम इसको जो है अच्छे से चलाएंगे। हम इसको करीबन पाँच मिनट तक हम इसको पकाएंगे ताकि जो है ये बर्फ़ी का शेप इसको मिल सके। तो देखिए मैं इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ और इसको हम मिक्स करते ही रहेंगे ताकि ये जले नहीं। अच्छे से, बिल्कुल अच्छे से मिक्स करना है। देखिए अब हमारा हलवा जो है वो अच्छे से मिक्स हो गया है, सारा दूध जो है वो सूख चुका है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और एक थाली लेंगे और उसमें हम अच्छे से घी को जो है वो अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। और जब घी स्प्रेड हो जाएगा तब हम जो हमने ये मिक्सचर तैयार किया है इस मिक्सचर को हम इस थाली में डालकर और इसे हम अच्छे से इसको फैला लेंगे। बिल्कुल बराबरी से फैलाना है और थोड़ा टाइट हाथ से इसको फैलाना है, कहीं से भी इसको लूज़ नहीं छोड़ना है। देखिए मैंने इसको अच्छे से फैला दिया है। अब हम इसको जो है वो पाँच मिनट के लिए थोड़ा सा ठंडा होने देंगे, थोड़ा सेट होने देंगे। और पाँच मिनट के बाद अब हम जो है इसको शेप में काटेंगे। हम एक नाइफ़ से इसमें जो है हम बर्फ़ी का शेप जैसा हम चाहते हैं, आप चाहे तो स्क्वायर काट लीजिए, आप चाहे तो डायमंड शेप का काट लीजिए, तो जैसा भी शेप आप चाहते हैं हम वैसा शेप जो है इसमें हम कट करेंगे। देखिए मैंने सारा शेप जो हैं वो कट कर लिए हैं।
देखिए, मैंने स्क्वायर शेप में बर्फ़ी काटी है और कितना अच्छा शेप आया, बिल्कुल बर्फ़ी जैसा शेप आया है। तो देखा आपने, बर्फ़ी बनाना जो है suji की कितना ज़्यादा इजी है। ये जल्दी बन जाती है और बहुत ज़्यादा हेल्दी है। हमने इसमें शुगर यूज़ में नहीं ली है। हमने इसमें जो है शुगर की जगह पर जो है khajoor और gudh का इस्तेमाल किया है, जो कि हेल्थ के लिए बहुत अच्छे होते हैं और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। तो इसको ज़रूर बनाइए, अपने बच्चों को खिलाइए, बड़ों के लिए भी बहुत अच्छा है। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करके देखिएगा और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई तो मेरे वीडियो को ज़रूर से लाइक करिए और share करिए। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो subscribe करना मत भूलिएगा। तो अगली बार फिर हाजिर होती हूँ एक नई हेल्दी और tasty सी रेसिपी लेकर, और आप ज़रूर से मेरे चैनल को देखते रहिए, पसंद करते रहिए। तो अगली बार फिर हाजिर होती हूँ, तब तक के लिए नमस्कार।